Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पोहा और सूजी से इतनी टेस्टी सी breakfast की रेसिपी, जिसे आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाकर खाएंगे। इतना टेस्टी ये breakfast बनता है कि आप इसके फ़ैन ही हो जाएंगे। तो देखिए कितना सॉफ्ट इसका टेक्सचर है, साथ ही खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने एक कप पोहा लिया है, तो इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये नॉर्मली पोहा जो हम बनाते हैं वो मैंने लिया है, तो अच्छे से हम इसे वॉश कर लेंगे। तो वॉश करके इसे हम पाँच से सात मिनट तक छोड़ देंगे ताकि पोहा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए पाँच से सात मिनट बाद पोहा कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, एकदम हाथों से अच्छे से ये क्रश हो रहा है। तो इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे मिक्सर ग्राइंडर जार में। उसके बाद इसमें हम एक कप सूजी ऐड करेंगे। तो सूजी आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, बारीक या मोटी, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। साथ ही में इसमें हम हरी मिर्च और अदरक ऐड कर लेंगे और इसमें हम हाफ कप दही ऐड कर लेंगे। साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक भी ऐड कर लेंगे।
ढक्कन लगा
लगाकर हमें इसका एक स्पून सा बैटर बनाकर रेडी कर लेना है। अगर आपको पानी की ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो ग्राइंड करने के लिए। तो देखिए इसकी, इसका जो टेक्सचर है कुछ इस तरह से होना चाहिए जिस तरह से हम इडली का बैटर बनाते हैं सेम वैसे ही। तो इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं मिक्सिंग बाउल में। तो आप देख सकते हैं कितना स्मूथ ये बैटर बनकर रेडी हुआ है। तो इसे हम ना ढककर रख देंगे दस मिनट के लिए ताकि इसमें हमने सूजी ऐड की है तो वो अच्छे से फूल जाए। तो जब तक ये रेस्ट होता है हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं बॉईल करके मैश करके। साथ ही में उसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ऐड कर लेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। साथ ही में इसमें हम आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड कर लेंगे। साथ ही में यहाँ पर हम इसमें मैगी मसाला ऐड करेंगे। तो आप चाहो तो गरम मसाला भी ऐड कर सकते हो, पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे आप वो मसाला इसमें ऐड कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी फीलिंग बनेगी। साथ में बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड करके हाथों से अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने मिक्स करके अच्छे से अंदर की फिलिंग बना ली। तो बहुत ही टेस्टी सी फिलिंग हमारी बन चुकी है। इसे हम रख लेते हैं साइड में। तो यहाँ पर बैटर भी हमारा बहुत अच्छे से रेस्ट कर चुका है। तो देखिए, तो इसमें से अब हम आधा बैटर जो है अलग कर लेंगे, एक अलग बाउल में हम रख लेंगे इसका आधा बैटर। अब बाकी के बचे हुए बैटर में हम फ्रूट सॉल्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम हाफ पैकेट ही इसमें यूज़ करेंगे और हाफ पैकेट हम साइड में रख लेंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा हो तो आप वो भी ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत ही स्पॉन्जी और अच्छा breakfast बनेगा। तो यहाँ पर मैंने बेकिंग ट्रे लिया है, इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे तेल से। आप चाहो तो उसे थाली में भी बना सकते हो, उसमें बहुत अच्छे से ये नाश्ता जो है बन जाएगा। तो जो हमने इनो बना करके बैटर को रेडी किया था, फटाफट से हमें इसमें इस तरह से ऐड कर लेना है। फैला लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर साइड में मैंने कढ़ाई में पानी भी गर्म कर लिया था तो इस तरह से हम एक रिंग रख लेंगे और इस बेकिंग ट्रे को कढ़ाई के अंदर इस तरह से हम रख के इसे स्टीम के लिए रख देंगे। तो ढक्कन लगाकर इसे हमें तकरीबन 10 से 12 मिनट तक स्टीम करना है ताकि अच्छे से हमारा नाश्ता पक जाए। तो देखिए यहाँ पर 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये बहुत अच्छे से हमारा जो नाश्ता है स्टीम हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं बाहर। तो देखिए कितने अच्छे से ये स्टीम हो चुका है। उसके बाद इसमें हम शेज़वान चटनी लगाएंगे। तो आप चाहो तो हरी चटनी भी लगा सकते हो या फिर टमाटो केचप भी लगा सकते हो। तो अच्छे से सारे में फैला कर लगा लिया हमने। अब इस पर हम आलू की फिलिंग जो हमने बनाई थी उसकी लेयर लगा लेंगे। तो अच्छे से सारे में फैला कर लगा लेंगे आलू की फिलिंग। तो देखिए यहाँ पर आलू की फिलिंग की लेयर भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब जो हमने बाकी का बैटर बचा करके रख लिया था उसमें हम बचा हुआ इनो ऐड करेंगे, फटाफट इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इनो मिक्स करके इसे इंस्टेंटली हमें इस बैटर के ऊपर, इस नाश्ते के ऊपर डाल देना है बैटर को। तो इस तरह से इस बैटर को डालकर हम फैला लेंगे चम्मच से। उसके बाद फिर से हमें इसे स्टीम करना है, सेम प्रोसेस से इसे हम रख लेंगे इस तरह से कढ़ाई के अंदर और ढक्कन लगाकर इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए फिर से स्टीम करेंगे ताकि ऊपर की लेयर भी अच्छे से कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पर 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और हमारा जो नाश्ता है बहुत अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो इसे हम पहले ठंडा कर लेंगे। तो देखिए कितना परफेक्टली ये स्टीम हुआ है। तो जैसे ही ठंडा हो जाए इससे हम इस तरह से साइड साइड्स को कट लगा लेंगे। उसके बाद हम नाश्ते को अपने मनपसंद शेप में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। तो ठंडा होने के बाद ही ना ये खुद ही ट्रे को अच्छे से छोड़ देगा। तो आप पहले अच्छे से ठंडा करें, अगर आप गरम-गरम ये प्रोसेस करेंगे तो ये नाश्ता चिपक भी सकता है। तो देखिए ठंडा होने के बाद कितने अच्छे से ये निकल कर आया है बेकिंग ट्रे से। तो इसे अब हम शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तवा चढ़ा लिया है गैस पर, थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे तवे पर और एक एक करके इस नाश्ते को अच्छे से क्रिस्पी शैलो फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहो तो इसे आप डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन हम इसे हेल्दी तरीके से बना रहे हैं तो इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। तो अगर आप डाइट पर हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। तो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हम इसे गोल्डन फ्राई कर लेंगे।
तो इस तरह से हम एक एक करके अलटते पलटते इसे अच्छे से हमने फ्राई कर लेना है। तो देखिए एक साइड से ये अच्छे से फ्राई गोल्डन हो चुके हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी सा ये नाश्ता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा सारा नाश्ता अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुका है। तो आप इसे सर्व करें चटनी या फिर सॉस के साथ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.